मध्य प्रदेश कैडर के IAS अधिकारी लोकेश कुमार जांगिड़ 2014 के बैच के अधिकारी इन दिनों सुर्खियों में चल रहे हैं। उनकी चर्चा में होने की एक दो नहीं कई वजह सामने आ रही हैं। उन्होंने 11 जून को डीओपीटी के सचिव और एमपी के मुख्य सचिव को इंटरकैडर प्रतिनियुक्ति पर तीन वर्ष के लिए मध्य प्रदेश से महाराष्ट्र जाने के लिए आवेदन दिया। ट्रांसफ़र की वजह उन्होंने पारिवारिक कारणों को बताया है। वहीं उन्होंने अपने लगातार हो रहे ट्रांसफ़र पर आपत्ति जताई है। नौ साल में उनके छह तबादले हो चुके हैं। एमपी में लोकेश कुमार जांगिड़ की पहली तैनाती शिवपुरी ज़िले के विजयपुरी में एसीडीएम के रूप में 1 नवंबर 2016 को हुई थी। वहीं कुछ महीने पहले भोपाल स्थित मंत्रालय में उनकी नई पदस्थापना हुई। हाल ही में उनका तबादला एडिशनल एमपी राज्य शिक्षा केंद्र में हुआ। इससे पहले वह बड़वानी के अतिरिक्त कलेक्टर थे। इतना ही नहीं, लोकेश सिंह जांगिड़ की सिग्नल ऐप पर लीक हुई ग्रुप चैट में सरकार की तरफ़ भ्रष्टाचार के आरोप में लिखते हैं, जो माफिया से पैसे निकलवाता है उसका तबादला हो जाता है। साथ ही उन्होंने कहा कि ईमानदार होने की वजह से उनका तबादला किया गया। उनका यह भी कहना है कि अपने रिटायरमेंट के बाद वह एक किताब लाएँगे, उम्मीद है उससे सारे तथ्य सामने ला पाएँगे। सूत्रों का कहना है कि आईएएस लोकेश कुमार को बड़वानी से हटाने की वजह प्रशासनिक है, लेकिन इसके पीछे एक और कहानी सामने आ रही है। उन्हें बड़वानी में पदस्थ किया गया, तब उन्हें कोविड प्रभारी बनाया गया, जिसके चलते उन्हें ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर के हुए भ्रष्टाचार पर आवाज़ उठाई, जिसका भुगतान उन्हें गुरुवार देर रात 12 बजे के आसपास एक अज्ञात नंबर से हुआ। फोन पे अज्ञात व्यक्ति ने उन्हें छह महीने की छुट्टी व बच्चों को लेकर धमकी दी। इस फोन कॉल के बाद तत्काल ही उन्हें डीजीपी विवेक कुमार जौहरी को सारे वाक्य की शिकायत कर दी। हालाँकि शुक्रवार तक कोई सुरक्षा नहीं मिल पाई है। उनका कहना है, मामला गंभीर होने के बावजूद भी मुझे अभी तक कोई जवाब व सुरक्षा नहीं मिली।